हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि बारिश के मौसम में बॉयलर बर्ड्स की ब्रूडिंग किस तरह से कर सकते हैं, इस बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। और अगर कोई नए मित्र पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिया हुआ बेल आइकॉन भी दबा दे ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये जो आप Chicks देख रहे हो दोस्तों, ये पूरा टोटल 4000 Chicks है। इनको आके अभी तीन दिन पूरा कंप्लीट हो चुका है। आज का इनका चौथा दिन चल रहा है दोस्तों। और इनको हमने चार छोटे छोटे ब्लॉक में हज़ार हज़ार की संख्या में डिवाइड कर दिया है और राउंड जो है वो हमने गोल लिया हुआ है। अब ब्रूडिंग की बात करते हैं। ये जो आप अगल बगल के कर्टन खुले देख रहे हो, इनको हम रात के समय में पूरी तरह से पैक करते हैं दोस्तों। जैसे कि ये आप इधर के कर्टन यानी पर्दे देख रहे हो, इस तरह से यह शेड पूरा पैक हो जाता है। ये इधर के साइड वाला भी पूरा नीचे तक नीचे आ जाएगा और इधर की साइड का भी पूरा नीचे आ जाएगा। इससे यह रात के समय में पूरा पैक हो जाता है और अंदर हम हीट बना सकते हैं। बीच का जो पार्टीशन है दोस्तों, इसे हम यह दूसरे वाले कर्टन से बीच में फंसा देते हैं और पूरा उधर से लेकर इधर तक लगा देते हैं। इससे क्या होता है कि इधर की गर्मी इधर रहती है और उधर की गर्मी उधर रहती है। अब गर्मी बनाने का इंतज़ाम भी मैं आपको बता दूं। अभी आप हमारा मेन स्विच देख लीजिए। पहले हम तीन फेज़ पे पूरा लोड देते हैं दोस्तों, एक ही फेज़ पे नहीं चलाते। हमारे एक फेज़ पे यहाँ पे छः फोकस चल रहे हैं और बचे हुए दो फेज़ पे पाँच पाँच। टोटल यहाँ पे सोलह फोकस लगी हुई है दोस्तों। फोकस यानी 500 वैट वाली रॉट, हेलोजन रॉट। हम टोटल शुरू के पहले दिन यानी पहले दिन हमने पूरे 16 रॉट लगा के गर्मी बनाई। दूसरे दिन भी बारिश का मौसम था करके हमने 16 रॉट लगाई दोस्तों। तीसरे दिन यानी कल रात को हमने सिर्फ इसमें की आठ चालू रखी है, बाकी की बंद कर दी। हमारे यहाँ पे दो, दोस्तों दोनों सप्लाई आए हुए हैं। एग्रीकल्चर पंप वाला जो सप्लाई होता है, जो एक दिन शुरू होता है एक दिन बंद होता है, वो भी यहाँ पर है। और हमारा 24 घंटे चलने वाला सिंगल फेज़ भी यहाँ पे है। ये सिंगल फेज़ और ये एग्रीकल्चर वाला फेज़ दोस्तों, जो भी अवेलेबल होता है हम उसमें वायरिंग फंसा देते हैं और फोकस को ऑन कर देते हैं, यानी हेलोजन को ऑन करते हैं। अभी फ़िलहाल दोपहर का समय है, इसलिए हमने इसे निकाल लिया है। और आज हमने पर्दे भी थोड़े ज़्यादा संख्या में ऊपर उठाए हुए हैं। ये देखिए बत्तीस एम्पेयर वाले फ्यूज़ पर हम सिर्फ पाँच या छः रॉड चलाते हैं दोस्तों, ताकि किसी तरह का कोई शॉर्ट सर्किट ना हो। आप हमारी हेलोजन कंगन देख सकते हो और वायर भी देख, देख सकते हो। यह वायर चार एम एम वाली एल्युमिनियम वायर है दोस्तों, सिंगल लेयर वाली। इसका एक फ़ायदा है कि इसे आप अपने हथेली पे लपेट लीजिए और ऊंचा कर दीजिए। जितना चाहो उतना आपका रॉड ऊपर चले जाएगा, जब चाहो तब नीचे आ जाएगा। ब्रूडिंग ख़त्म होने के बाद में यह आसानी से ऊपर भी चले जाता है। और ये जो आप हेलोजन रॉड देख रहे हो दोस्तों, ये नवाब कंपनी का है, हम इसे यूज़ करते हैं, बहुत Best आता है। आपके कम से कम तीन चार ब्रूडिंग एक रॉड तो निकाल ही लेगा। मेडिसिन की बात करें तो जब चीक्स आया था तब छः घंटे के लिए हमने इन्हें गुड़ का पानी दिया। उसके बाद ये जो आप स्क्रीन पर एंटीबायोटिक की बोतल देख रहे हो दोस्तों, यह पाउडर बेस में 200 ग्राम का एक डिब्बा आता है दोस्तों। हमने इसे कंटिन्यू तीन दिन चलाया है। गुड़ का पानी होने के बाद में आज सुबह तक एंटीबायोटिक कंटिन्यू शुरू था, लेकिन आज चौथा दिन शुरू हुआ है करके हम मेडिसिन चेंज करने वाले हैं। आज से कंटिन्यू दो दिन तक हम इन्हें बीपीएफ चलाएंगे। बीपीएफ यानी बायोवेट पोल्ट्री फार्मूला, यह अच्छी टॉनिक आता है दोस्तों, आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर वायमेरॉल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। एंटीबायोटिक के लिए भी आप जो आपके पोल्ट्री शॉप में मिल जाए वो एंटीबायोटिक दे सकते हो, लेकिन शुरू के तीन दिन तक एंटीबायोटिक देना ज़रूरी है। आप देख सकते हो हमारा पूरी तरह से Chicks खेल भी रहा है। थोड़ा पानी एक घंटे के लिए बंद हो गया था, ख़त्म हो गया था करके थोड़ी पानी के बर्तन पे भीड़ ज़्यादा दिख रही है, लेकिन Chicks अभी तंदुरुस्त है। नीचे हमने गेहूं का बुरादा बिछा हुआ है दोस्तों। मॉर्टिलिटी की अगर बात करें तो तीन दिन में हमारा सिर्फ सत्रह Chicks मरा है दोस्तों, क्योंकि 24 घंटा लाइट, ब्रूडिंग अच्छी, पेस अच्छा दिया हुआ है। एक ब्रैकेट में सिर्फ हज़ार ही Chicks डला हुआ है। आप देख सकते हो जगह कितनी खुली है करके हमारा motility वगैरह बहुत कम है। और हमारा जो दूसरा शेड है जहाँ पे 24 घंटा बिजली नहीं है, वहाँ पे थोड़ी सी बारिश के कारण motility ज़्यादा है, बट अगर आपके पास 24 घंटा बिजली है तो आप इस तरह से व्यवस्था कर सकते हो। बिजली न होने के बाद व्यवस्था की जा कैसी की जाती है ये मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। फीड की बात करें तो हमारे यहाँ पे बेबी फीड मिलता है छोटे चूज़ों के लिए करके हमने इनको बेबी फीड चलाया है। और आज से यानी तीन दिन बेबी फीड और आज से हम फ्री स्टार्टर स्टार्ट करने वाले हैं दोस्तों। ये जो आप चूहे और गिलहरी का डंग देख रहे हो दोस्तों, इनका इलाज मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना और ज़रूरतमंद दोस्तों में इसे शेयर करना। धन्यवाद।